हेलो फ्रेंड्स, त्रुशास टेस्ट गुजराती चैनल पर आप समनू स्वागत से, आजे आपने बाढकोनू एकदम फेवरिट एवू चीज बनावीशू, चे एकदम अमुलनू रेडिमेट चीज मड़ाचे तेउच बनछे, पन रेसिपी शुरू करी येते पेला जो आप मारी चैनल पर नवा हो, तो प्लीज मारी चैनल ने सब्सक्राइब करी बेल आइकन ने ओल पर करनाग जो, तो चलो शरू करीए रेसिपी, अहीमें एक लेटर जेटलू फूल फेट दूदली देलू छे, तेने आपने गरम मूकी देशू, अहीमें कोथली नू दूदली दे अहीमें 2 लिम्बून नीचोवी ने तेनो रस काडिली दो होतो, लगभग 3 टेबल स्पून जेटलो लिम्बून रस थशे, लिम्बून रस नाख्या पची थोड़ी कजवार मा पनीर अलग थाई जशे, खणी वख ते उठतू हो है चे के लिम्बून रस नाख्या पची त अने नीचे उत्तारी लेशू, अने तरत ज आपने आने गाडी लेवानू छे, आपने वधारे गरम नथी करवानू, नेतर आपणू पनीर छेते चवड थाई जशे, जेना थी आपणू चीज छेते सरस नहीं बने, हवे आपने आने नीचे उत्तारी लेए, हवे एहीमें खाली तपेली लिदेली छे, तेना उपर एक आविरीतना गर्णी राखे देशू, अने गर्णी उपर एक कोटननू कपड़ आविरीतना राखे देशू, अने तेनी अंदर आपणे जे पनीर बना आविने राखे हो छे, ते काठी लेए शू, आपणे याने तरत ज गाडी तेने आपड़े फेंकवानु न थी, आपड़े जे आ पाणी निकड़ू छेत एकदम प्रोटीन थी भरपूर होएचे, तो एने आपड़े राखी देशू, अने दाड बाफफामा अथ्वा तो भात बाफफामा केपची लोट बांधमा गंबे एमा तम्या पाणी ने वाप थाई जशे, ऑने पनिर ठंडु थाई जशे, जेती तेनी कुकिंग प्रोसेस अटकी जशे, अनि कुकिंग प्रोसेस अटकी जवा थी, ते चवड नहीं धाय, तो आने आपड़े ठंडु पाणी नाखी अने व्यवस्तित धोई लाई शो, व्यवस्तित दोई लिढपची, हवे आपड़े आ कपड़ा ने पोटली वाडी अने एना थी वधार पाणी जे हसे अंदर ये बद्धु दबावी ने निचोवी देशू आ वक्ते जे निचे पाणी भेगू थायूँचे तेने आपड़े राखवानू न थी तेने आपड़े फेंकी देशू आपड़े वधारानू पाणी बद्धुज नितारी लेशू अने तेने उपर वजन राखी अने आपड़े बेकल्लाक माटे आपड़े फ्रीज मा राखी देशू जेथी आपड़े पनीर एकदम सरस सेट थाई जाए तो आनी उपर आउं वजन मुकी देशान हवे आने 5-1 मिनिट जाए एज अने 5-1 मिनिट पछी है पनीर बन्या पछी चीज बनाओमा जशे तो आम जोईए तो 10 सज मिनिट नियंदर तमें तयार करी शको छो चीज ने हवे आपड़े एक मिक्सर जार लए लिए तेनी आंदर पनीर नाखी देशू आपड़े जया पनीर बना युशे तेनू अरधूज पनीर रत्यारे नाखी रही छू अरधू पनीर हूँ राखी दऊँचू હવે આવી રીતના અર્ધુ પને રાખી દાં છું અને ત્યારબાદ આની અંદર આપણે મોટી બે ચમ્ચી જેટલું લેવાનું છે જો મ્યાને એકદમ સરસ ગ્રાઇન કરી લીદું છે એકદમ સરસ પેસ્ટ ફોમમાં આવી ગયું છે તો હવે આપણે એક કંટેનર લેલીએ જેન્ય અંદરમે પ્લાસ્ટિકની કોથડી રાખી દી છે તમે તેની જેગે વધારેવાર રઈગી વસે તો એજ કઠાણ થશે ને પણીર તરતમ કર્શો તો એકદમ જલ્દી સોફ્ટ થશે એટલે એમાં ફ્રીજ માંથી કાડી લી દેલું છે તમે જોઈ શકો છોકે આપણું ચીજ એકદમ સરસ સેટ થઈગ્યું છે ટેક્સ્ચર માને ટેસ્ચમાં એકદમ અમુલનું ચીજ હોઈ તેઉંજ ચીજ બંછે તાજ ની રેસીપી કેવી લાગી પ્લીજ મને કોમેંટ કરીને જણાવ જો અને જો રેસીપી ગમી હોએ તો લાઇક કર